हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के साथ अक्सर ये प्रॉब्लम होती है कि जब भी वे कोई फॉर्म वगैरह भरते हैं, जैसे बीएड का हो चाहे डीएड का, काउंसलिंग का फॉर्म भरते हैं या कॉलेज में एडमिशन का फॉर्म भरते हैं या कॉलेज में एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं या कोई भी एग्ज़ाम का फॉर्म भरते हैं तो हमें पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन जब हम पेमेंट करते हैं फ़ोन पे से, गूगल पे से या यूपीआई आईडी से, तो हमारे बैंक अकाउंट से पैसे कट जाती हैं, लेकिन वहाँ पर फिर से हमें दोबारा पेमेंट, रीपेमेंट करने का ऑप्शन दिखाता है। इस कंडीशन में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने पेमेंट तो कर दिया, बैंक अकाउंट से पैसा कट भी गया, लेकिन हमारा फॉर्म में अभी भी दोबारा पेमेंट करने के लिए कहा जा रहा है। तो इस कंडीशन में परेशान हो जाते हैं कि आखिर हमें करना क्या चाहिए। साथ ही साथ आपको आगे ये बताऊंगा कि आपको इन सभी तरीके से कैसे बचना है और कैसे आपको इन सभी फॉर्म का पेमेंट सक्सेसफुली करना है। ओके, तो चलिए इस पर बात करते हैं। देखिए दोस्तों, जब भी कभी आप किसी भी फॉर्म को ऑनलाइन भरते हो और वहां पर पेमेंट करना होता है, तो पेमेंट करने के लिए आप यूपीआई आईडी का यूज़ ना कीजिए, फ़ोन पे गूगल पे से आप पेमेंट मत कीजिए, क्योंकि जब आप फ़ोन पे गूगल पे से पेमेंट करते हैं ऑनलाइन, तो यहाँ पर अधिकतर चांसेस ये होता है कि आपके अकाउंट से तो पैसे कट जाते हैं, लेकिन आप जहाँ पर पैसे देना चाहते हैं वो रिसीव नहीं किए होते हैं, यानी कि एक्सेप्ट नहीं किए होते हैं। तो इस कंडीशन में आपको दोबारा पेमेंट करने को कहा जाता है और जब दोबारा पेमेंट कर भी दोगे फिर भी आपके सामने और रीपेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है कि जब आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं फ़ोन पे और गूगल पे वगैरह से और बैंक से पैसे कट जाते हैं और दोबारा पेमेंट करने के लिए कहा जाता है, तो दोबारा पेमेंट आप मत कीजिए। आप क्या कीजिए, आप जहां पर भी आप जिस भी वेबसाइट में आप फॉर्म अप्लाई किए हो, जैसे बीएड का काउंसलिंग में आप S C E R T की वेबसाइट में फॉर्म अप्लाई किए हो, तो वहाँ पर जीमेल आईडी दिया होगा और मोबाइल नंबर, वहाँ से कांटेक्ट कीजिए और पूरा डिटेल्स बताइए कि सर मैंने काउंसलिंग का फॉर्म भरते वक्त, एग्ज़ाम का फॉर्म भरते वक्त या एडमिशन का फॉर्म भरते वक्त पेमेंट किया ऑनलाइन से, यूपीआई आईडी से, फ़ोन पे या गूगल पे से, लेकिन अकाउंट से पैसे डिडक्ट हो चुके हैं, कट चुके हैं, लेकिन सक्सेसफुली फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है और दोबारा पेमेंट का ऑप्शन दिखा रहा है, तो वहाँ पर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। अब सॉल्व कैसे किया जाएगा पता है? जब आप पेमेंट करते हैं ना, तो वहाँ पर जो रिसीवर होता है वो आपके पेमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया होता है, आपके बैंक अकाउंट से कट तो जाता है, लेकिन जहाँ तक आप पेमेंट पहुँचाना चाहते हैं वे लोग आपके पेमेंट को एक्सेप्ट नहीं किए होती हैं। और जब आप उनसे कांटेक्ट करेंगे आपके पेमेंट को एक्सेप्ट कर लेंगे और उन तक आपका पेमेंट पहुंच जाएगा और दोबारा आपको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, रीपेमेंट का ऑप्शन भी नहीं दिखाएगा और आपका फॉर्म सक्सेसफुली हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, यदि आप इन सभी मसलों से बचना चाहते हैं और एक बेस्ट पेमेंट मेथड ढूंढ रहे हैं कि आखिर कौन से सिस्टम से हम पेमेंट करें कि हमें दोबारा रीपेमेंट का ऑप्शन ना दिखे, ना तो हमें कॉन्टेक्ट वगैरह करने की ज़रूरत पड़े और सक्सेसफुली फॉर्म सबमिट हो जाए, तो बेस्ट मेथड है एटीएम कार्ड। यदि आप डेबिट क्रेडिट यानी कि यदि आप एटीएम कार्ड का यूज़ करेंगे पेमेंट के लिए, तब आपका फॉर्म हंड्रेड परसेंट फुली सक्सेसफुल अप्लाई हो जाएगा। इस कंडी जब भी आप एटीएम कार्ड का यूज़ करते हैं ना, तो ऐसा दिक्कत आपको कभी भी नहीं होगा। तो आप हमेशा ये सोचिए कि आपको ऑनलाइन पेमेंट नहीं करने को भी फॉर्म वगैरह का, हमेशा आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड यानी कि आप अपने पास जो एटीएम कार्ड मौजूद है उस एटीएम कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कीजिए। इसे सक्सेसफुली सेफ एंड सिक्योरिटी से आपका पेमेंट हो जाएगा। और जब आप एटीएम कार्ड से पेमेंट करेंगे तो रीपेमेंट का ऑप्शन का सिचुएशन कभी भी आपको फेस करना नहीं पड़ेगा। ओके, ये बात आप नोट कीजिए। मेरे साथ कई बार ऐसा हो चुका है और मैं जब भी ऑनलाइन पेमेंट करता था मेरा पैसा हमेशा फंस जाता था, कट तो जाता था बैंक अकाउंट से, लेकिन फिर रीपेमेंट का ऑप्शन दिखाता था। तो इस सिचुएशन में मैं प्रॉपर जहाँ पर भी मैं फॉर्म भरता था वहाँ पर कांटेक्ट करता था, वो लोग मेरे पैसे को एक्सेप्ट करते थे, फिर मेरा सॉल्यूशन हो जाता था। लेकिन तब से मैं online payment PhonePe Google Pay से फॉर्म का ऑनलाइन पेमेंट करना बंद कर दिया। अब हमेशा मैं सेफ्टी से ATM card, debit credit card का यूज़ करके मैं पेमेंट करता हूँ। इसे सक्सेसफुली भी हो जाता है और फॉर्म, फॉर्म में दोबारा रीपेमेंट का ऑप्शन नहीं दिखाता है। तो आप हमेशा याद रखिए दोस्तों, कभी भी आप पेमेंट करेंगे किसी भी चीज़ का तो आप एटीएम कार्ड की यूज़ कीजिए। ओके, आई होप वीडियो समझ में आया होगा। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।